ms word की इस वीडियो में आज हम जानेंगे फिनिश के बारे में। फिनिश को यूज़ करने के लिए आपको start mail merge, write and insert fields और प्रीव्यू रिजल्ट ग्रुप के बारे में पता होना चाहिए। मैंने ऑलरेडी इन तीनों ग्रुप्स पे वीडियो बना रखी है, आप उन वीडियो को देख के इन तीनों ग्रुप्स के बारे में सीख जाओगे। सबसे पहले हम जाएंगे स्टार्ट मेल मर्ज और यहाँ पर मैं इस पर क्लिक करूँगा और लेटर को सिलेक्ट करूँगा, जिससे कि हमारे पेज का फॉर्मेट लेटर में हो जाएगा। आप सिलेक्ट रेसिपिएंट्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पर से आप अपनी लिस्ट को क्रिएट कर सकते हो। इसके अलावा आप यूज़ एंड एग्जिस्टिंग लिस्ट पे क्लिक करके अपनी लिस्ट यानी अपने कॉन्टैक्ट को सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैंने ऑलरेडी लिस्ट बना रखी है, आपको वीडियो में बताया, तो आप उन वीडियो को देख के सीख जाओगे लिस्ट बनाना। तो यहाँ पर मैं माई लिस्ट टू को सिलेक्ट कर रहा हूँ, ओपन पे क्लिक करूँगा, वो लिस्ट मेरी ओपन हो गई है। एडिट रेसिपिएंट लिस्ट पे क्लिक करके आप अपनी लिस्ट को एडिट कर सकते हो। तो ऑलरेडी मैंने कंप्लीटली इस पर पूरी वीडियो बना रखी है। अब देखिए नेक्स्ट हमारे पास है यहाँ पर write and insert field. Write and insert field में जाकर हमें अपनी फील्ड्स को ऐड करना है, यानी अपने रेसिपिएंट्स के ब्लॉक्स को। तो मैं इस पर क्लिक करूँगा, मैं चाहता हूँ सीरियल नंबर आ जाए, इसके बाद मैं चाहता हूँ कि फर्स्ट नेम आ जाए और लास्ट नेम आ जाए, ठीक है। इसके बाद एंटर प्रेस कर रहा हूँ, मैं चाहता हूँ कि कंपनी का नेम आ जाए, इसके बाद यहाँ पर सिटी आ जाए और यहाँ पर स्टेट आ जाए। इसके बाद एंटर प्रेस कर रहा हूँ, यहाँ पर देखिए मैंने कंट्री ले ली, कंट्री ऑलरेडी ले रखी है, नहीं मैं यहाँ पर कंट्री ले रहा हूँ। इसके बाद यहाँ पर मैंने मोबाइल नंबर ले लिया। तो ये मैंने फील्ड जो कि मैंने ऑलरेडी रेसिपिएंट लिस्ट में बनाए थे, यहाँ पर आप देख सकते हो ये मेरे पास कॉलम्स है। तो अगर आपको ये बनाना नहीं आता, लास्ट वीडियो आप देख लेना। इसके बाद देखिए यहाँ पर प्रीव्यू का ऑप्शन मिलता है, प्रीव्यू पे क्लिक करके हम अपने रेसिपिएंट की लिस्ट देख सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर वन आ रहा है, यहाँ पर आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो जो नेक्स्ट आपके पास रिकॉर्ड है उसका दिखाएगा। जैसे कि सेकंड सुमित आ रहा है, इस पर क्लिक करेंगे तो थर्ड आ रहा है कौशल। ये आपका फर्स्ट होता है और ये आपका लास्ट होता है, ये आपका प्रीवियस होता है, ये आपका नेक्स्ट रिकॉर्ड के लिए होता है, ठीक है। आप फाइंड भी कर सकते हो, अगर आपके पास बहुत ज़्यादा रिकॉर्ड्स है तो आप यहाँ पर किसी का भी नाम लिखिए। जैसे मैं अमित लिख रहा हूँ, नेक्स्ट क्लिक करूँगा तो अमित का मुझे डेटा यानी अमित का जो भी मैंने कॉन्टैक्ट लिस्ट बना रखी है वो दिखा देगा। अब देखिए यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन आ गया है फिनिश का। यहाँ पर जब आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल रहे हैं, edit individual document, print document और सेंड ईमेल। तो अगर आपको इसको ईमेल करना है, जितने भी आपने डॉक्यूमेंट बनाए हैं, जैसे मैंने तीन डॉक्यूमेंट बनाए हैं अपने फ्रेंड्स के, अगर मैं सेंड पे क्लिक करूंगा तो यहाँ पर मैं अपनी ईमेल आईडी डालूंगा, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पर सब्जेक्ट लाइन डालेंगे और यहाँ पर ऑल करंट फ्रॉम, तो देखिए ये ऑप्शन आ रहे हैं और यही ऑप्शन हमें यहाँ पर एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट में मिलेंगे। इसके अलावा जब हम इसको प्रिंट करते हैं तब भी हमें यही ऑप्शन मिलते हैं। तो सभी ऑप्शन को सीखते हैं। सबसे पहले देखिए एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट पे जा रहा हूँ और यहाँ पर ऑल का ऑप्शन आ रहा है। अगर मैं ओके पे क्लिक कर दूंगा तो ये क्या करेगा, मेरे सभी जितने भी मैंने रिकॉर्ड्स बनाए हैं, चाहे वो एक दो तीन, तो सभी को क्या कर देगा, मर्ज कर देगा एक न्यू डॉक्यूमेंट बना के। तो देखिए मैंने अभी ऑल सेलेक्ट करा, मेरे पास देखिए अभी ms word का सिर्फ एक ही विंडो ओपन है, यानी एक ही ms word ओपन हो रखा है।
मैं ओके पे क्लिक करूँगा तो देखिए इसने क्या करा, यहाँ पर एक और ms word open कर दिया और देखिए इसका नाम जो है लेटर वन है। तो अब क्या बना, ये एक लेटर बन गया। पहले क्या था डॉक्यूमेंट, लेकिन जब मैंने इसका फॉर्मेट सेलेक्ट करा लेटर तो ये लेटर में हो गया। अब देखिए यहाँ पर अमित आ रहा है, इसके बाद मैं नीचे करूँगा तो देखिए सेकंड आ रहा है सुमित और यहाँ पर थर्ड आ रहा है कौशल शाक्या, जो कि मेरा ही नाम है। अब देखिए यहाँ पर मैं कर रहा हूँ इसको क्लोज, मैंने इसको क्लोज कर दिया। देखिए यहाँ पर मैं डोंट सेव कर रहा हूँ अभी। इसके बाद देखिए मैं क्लिक कर रहा हूँ Finish & Merge पे और एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट पे क्लिक करेंगे तो नेक्स्ट हमारे पास है करंट रिकॉर्ड। अब करंट रिकॉर्ड क्या है, जैसे कि आप चाहते हो कोई पर्टिकुलर रिकॉर्ड ही प्रिंट करना या फिर उसको एक न्यू डॉक्यूमेंट पे मर्ज करना। जैसे देखिए यहाँ पर अमित वन आ रहा है, अमित कुमार। अगर आप नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर सुमित शर्मा आ जाएगा, नेक्स्ट क्लिक करोगे तो कौशल शाक्या। अब जब हमने ऑल पे क्लिक करा था, यहाँ पर ऑल का ऑल सेलेक्ट करके ओके, तो इसने सभी का ही दे दिया था, लेकिन मैं चाहता हूँ सिर्फ कौशल शाक्या का ही एक लेटर तैयार करना। तो यहाँ पर देखिए मैंने क्या करा, कौशल ले आया। अभी देखिए मेरे पास यहाँ पर एक ही है, ठीक है, रिकॉर्ड्स, और यहाँ पर देखिए ms word यहाँ पर डॉक्यूमेंट वन ही ओपन है। मैं क्या करूँगा, Finish & Merge पे जाऊँगा, एडिट इंडिविजुअल पे जाएंगे, यहाँ पर करंट रिकॉर्ड और ओके, तो ये क्या करेगा, सिर्फ कौशल शाक्या इसी का ही एक लेटर बना के देगा। देखिए यहाँ पर मैं चलता हूँ तो देखिए लेटर बनकर आ रहा है, ठीक है, लेटर टू, इस पर क्लिक करेंगे। मैं जूम आउट करके दिखाता हूँ तो देखिए एक ही लेटर इसने बना के दिया। तो ऑल पे क्या करा था उसने, ऑल पे उसने सभी का ही रिकॉर्ड बना दिया था, लेकिन जब मैंने करंट रिकॉर्ड को सिलेक्ट करा तो जो हम पर्टिकुलर रिकॉर्ड सेलेक्ट कर रखे हैं सिर्फ उसी को ही प्रिंट करके देता है, यानी उसी का ही डॉक्यूमेंट बना के देता है। अब देखिए यहाँ पर फ्रॉम, फ्रॉम ऑप्शन है। फ्रॉम क्या कर सकते हो, जैसे कि आपके पास दस रिकॉर्ड है, ठीक है, दस रिकॉर्ड है और आप चाहते हो तीन से लेकर आठ तक ही रिकॉर्ड को प्रिंट करना या फिर उनको एक मर्ज करना न्यू डॉक्यूमेंट पे। तो मान लीजिए आपके पास दस है तो आप यहाँ पर तीन लिखो, इसके बाद यहाँ पर आठ लिखो, तो क्या करेगा, एक और दो को नहीं देगा और नौ और आठ को नहीं देगा, मतलब तीन चार पाँच छः सात आठ इन्हीं रिकॉर्ड को ये मर्ज करके देगा न्यू डॉक्यूमेंट पे अगर आप ओके करोगे। लेकिन अभी मेरे पास तीन है तो यहाँ पर देखिए मैं दो दे रहा हूँ और यहाँ पर तीन, तो ये क्या करेगा, दो तीन इन्हीं रिकॉर्ड को यहाँ पर डॉक्यूमेंट में ऐड कर देगा, यानी एक न्यू डॉक्यूमेंट पे मर्ज कर देगा। ओके, ठीक है, तो देखिए यहाँ पर इसने एक नया बना दिया लेटर, तो देखिए यहाँ पर टू आ रहा है और इसके बाद जस्ट नीचे यहाँ पर देखिए थ्री आएगा। तो जो पहला वाला था अमित का, इसने उसको नहीं बनाया, ठीक है। तो ये हमारा था यहाँ पर फिनिश में मर्ज, अ, इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट, ठीक है, यहाँ पर एडिट इंडिविजुअल डॉक्यूमेंट। अब देखिए यहाँ पर इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन है प्रिंट डॉक्यूमेंट्स का। प्रिंट डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करोगे तो आप प्रिंट भी इस हिसाब से कर सकते हो, जैसे कि अगर आप सभी को प्रिंट करना चाहते हो तो ऑल को सिलेक्ट करिए, ओके पे क्लिक कर दोगे तो सभी प्रिंट हो जाएगा। करंट रिकॉर्ड करना चाहते हो तो आप अपना करंट रिकॉर्ड सेलेक्ट कर लीजिए यहाँ से, जैसे कि आप सुमित शर्मा को करना चाहते हो, सुमित शर्मा को सिलेक्ट करा, इसके बाद प्रिंट डॉक्यूमेंट पे जाइए, करंट रिकॉर्ड पे जाइए और ओके पे क्लिक कर दीजिए तो सिर्फ सुमित शर्मा को करेगा। फ्रॉम अगर आपके पास बहुत ज़्यादा है और आप चाहते हो कि जैसे कि आपके पास पंद्रह है और आप चाहते हो कि सात से लेकर बारह तक ही रिकॉर्ड आपके प्रिंट हो, तो सात से लेकर बारह तक ही प्रिंट करेगा। तो इस तरीके से आप प्रिंट कर सकते हो। जैसे कि ऑल पे क्लिक करा, ओके, तो यहाँ पर देखिए मेरा प्रिंटर वगैरह तो कनेक्ट है नहीं, तो मुझे यहाँ पर ये सब ऑप्शन दे देगा, लेकिन आपका प्रिंटर कनेक्ट होगा, ओके पे क्लिक करोगे तो वो प्रिंट कर देगा। इसके बाद देखिए हमारे पास सेंड ईमेल मैसेज, तो अगर आप इसको किसी को मेल करना चाहते हो, ईमेल करना चाहते हो, तो आप इस पर क्लिक करिए। यहाँ पर देखिए टू का ऑप्शन आ रहा है, यहाँ पर देखिए आपके पास कुछ ऑप्शन आ रहे हैं कि आप क्या भेजना चाहते हो, फर्स्ट नेम, यहाँ पर देखिए लास्ट नेम, तो यहाँ पर मैं फर्स्ट नेम सेलेक्ट कर लेता हूँ। इसके बाद यहाँ पर आपको सब्जेक्ट लाइन और यहाँ पर आपको रिकॉर्ड बता रहा है कि आप सभी रिकॉर्ड भेजना चाहते हो या करंट रिकॉर्ड या फ्रॉम, जैसे कि आपके पास मैंने बताया पंद्रह रिकॉर्ड है तो सात से आप बारह ही रिकॉर्ड मेल करना चाहते हो तो उस तरीके से आप मेल कर सकते हो। यहाँ पर आपको सब्जेक्ट लाइन लिख लेनी है, जैसे कि यहाँ पर लेटर्स लिख दिया, ठीक है। लेकिन देखिए इसके लिए आपका आउटलुक कनेक्ट होना चाहिए। अगर मैं ओके पे क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पर ये आउटलुक आ गया, तो इसके लिए आपको आउटलुक का अकाउंट बनाना पड़ेगा। इसके बाद अपने कॉन्टैक्ट को ऐड करना पड़ेगा। अगर आपका आउटलुक का अकाउंट नहीं कनेक्ट है तो ये फंक्शन आपका वर्क नहीं करेगा, ठीक है। तो मैं इसको क्लोज़ कर रहा हूँ। तो इस वीडियो में मैंने आपको फिनिश के इन ऑप्शंस के बारे में बताया। I hope आपको समझ में आया हो। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए bye bye, thank you and take care.